हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग। तो लेकर के आए हैं आपके लिए एक नई वीडियो जिसमें से आज आपको कुछ पाँच सवाल तो मिल ही जाएंगे, पाँच या चार सवाल मिल जाएंगे। तो आप पूरी वीडियो देखना आराम से बैठ करके, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, जैसे कि हमारी छोटी वीडियो होती हैं वैसी रहेगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको मैं बता दूं, और जो चीज़ें यहाँ पे बताने वाला हूँ वो पेपर में आने वाली हैं, ऐसा नहीं है कि पेपर में नहीं आएंगी, वो सब नहीं बताता मैं जो पेपर में नहीं आता है। तो एक तो ये ध्यान रखना कि आप पूरी वीडियो देखना, दूसरा आपको ध्यान रखना है कि आप डिस्क्रिप्शन में जा कर के टेल, मैंने एक ग्रुप बनाया आपके लिए, उसको ज्वाइन कर लेना। Telegram पर वो ग्रुप बनाया है, वहाँ पे ज्वाइन कर लेना। बाकी अगर GIC का बैच शुरू होता है तो आपको उस Telegram के लिंक पर आपको ज़रूर सूचना दी जाएगी कि भाई क्या उसके बारे में हो रहा है, कैसे पढ़ाया जाएगा, क्या क्या बताया जाएगा, और आपको पूरा एक महीना जम के तैयारी कराई जाएगी, ठीक है ना। बाकी आप चैनल से जुड़े रहेगा, चैनल को छोड़ के मत भाग जाना, यहाँ भी आपको सारी चीज़ें मिलती नहीं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा कुछ, ठीक है। तो चलिए करते हैं शुरू वीडियो को। तो भाई ये, ये पहला पॉइंट है, सबसे पहला सवाल हमारे सामने है कि रेड डाटा बुक जो है उसको कौन देखता है। तो आप ध्यान रखना IUCN जो होता है वो उसको कंट्रोल करता होता है। दूसरा क्वेश्चन है कि IUCN का नया नाम क्या है, तो आपको ध्यान रखना है अब IUCN का जो नया नाम है वो WCU यानी वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन होता है आजकल, ठीक है। और ये क्या करता है, आपका रेड डाटा बुक को कंट्रोल करता है, मतलब मेंटेन करता होता है, उसके अंदर जो भी चीज़ें होती हैं, जो भी जो भी लिस्ट में ऐड होना है हटना है वो सब करता रहता है, ठीक है। यहाँ पर फिर थ्रेटेंड स्पीसीज कौन सी होती हैं, तो जो आपकी कुछ आने वाले टाइम पर अगर उनको फूड और प्रोटेक्शन और हैबिटेट वगैरह नहीं मिलता है तो वो आपकी गायब हो जाएंगी, एक्सटिंक्ट हो जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है कि the IUCN 2000 red list perform assessment of 18,000 species out of which 11,096 species are on the threatened list. तो ये आ सकता है कि कितनी लिस्ट जो है थ्रेट में है, ठीक है ना, कितनी जो है आपकी थ्रेट में है, ये ध्यान रखना। Out of these 295 animal species 1014 plant species are critically endangered. तो इनमें से आपकी 925 तो एनिमल और 1014 जो है वो आपके क्रिटिकली एंडेंजर्ड की श्रेणी में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि भाई आपकी कितनी कैटेगरीज होती हैं रेड डाटा बुक में, तो आप ध्यान रखना 8 कैटेगरी होती हैं, जिसमें सबसे पहले ही एक्सटिंक्ट है। एक्सटिंक्ट मतलब वो जो ख़त्म ही हो गया है, तो उसमें से आपका एग्जाम्पल कई बार पूछते हैं, डोडो, पैसेंजर पिजन, ये आपके एक्सटिंक्ट हो गए हैं। दूसरी कैटेगरी होती है एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड, मतलब अपने ओरिजिनल हैबिटेट में जो ऑर्गेनिज्म थे वो वहाँ पर ख़त्म हो गए, जैसे कि जिंगो बाइलोबा जो है वो अपना ओरिजिनल हैबिटेट में ख़त्म हो गया है, कुछ लोगों ने उसको उगा रखा है कहीं पे, वो अलग बात है। नेक्स्ट है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, मतलब जो बिल्कुल हाई रिस्क में है, पूरे खतरे में है, ये ध्यान रखना, ये डेफिनेशन आती है very high risk of extinction in the wild and can become extinct any moment immediate in future. कुछ समय बाद किसी भी फ्यूचर में कभी भी जाकर के ख़त्म हो सकती है, जैसे कि बर्बरिस क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, सस सेल्विनस क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, पोडोफिलम क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। नेक्स्ट है जी एंडेंजर्ड की श्रेणी कौन सी होती है, तो ये आपको जरूर, ये पेपर में ज़्यादा ये आता है एंडेंजर्ड और क्रिटिकली एंडेंजर्ड।
ध्यान रखना। यहाँ पे बताया कि species taxon is facing a high risk of extinction in the wild और in the near future due to the decrease. इस वजह से अगर वो रिस्क फेसिंग कर रहा है कि हैबिटेट के लॉस के कारण एक्सेसिव उसका प्रेडिशन हो रहा है, खाया जा रहा है एक्सेसिव, तो वो आपके एंडेंजर्ड की श्रेणी में आते हैं। तो ये ध्यान रखना, जैसे कि रेड पांडा आपका एंडेंजर्ड में आता है, इंडियन एकोनाइट आपको एंडेंजर्ड में आता है, लायन टेल्ड मैकाके ये आपका किस में आता है, एंडेंजर्ड में आता है, लेमुर इद्री इद्री ऑफ मेडागास्कर ये आपका किस में आता है, एंडेंजर्ड में आता है, एंड एशियाटिक वाइल्ड एस। तो यार ये एग्जाम्पल ज़रूर आते हैं, आप इसको ज़रूर ध्यान रखना। बाकी निपेंथिस भी आपका आजकल एंडेंजर्ड की श्रेणी में ही आ रहा है, ठीक है। तो ये नाम जरूर देख लेना, एक बार आप पढ़ लेना तो थोड़ा याद आ जाएगा आपको। रेड पांडा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान रखना इसका। नेक्स्ट होता है जी वल्नरेबल। वल्नरेबल कैटेगरी कौन सी होती है, मतलब जिनको आने वाले कुछ समय के बाद जो आपके एक्सटिंक्शन को झेलेंगे, मतलब बस वो मोस्ट प्रोन है, अगला, अगले स्टेप उनका ही है। जैसे कि जिम्नोस्पर्म, एम्फीबियंस, जिम्नोस्पर्म जो है ये वल्नरेबल हो रहे हैं आजकल, तो ये ख़त्म हो जाएंगे मतलब आने वाले टाइम में। लिखा है species taxon bear sufficient population but is undergoing depletion due to some factor and facing risk of extinction in medium term future में जाकर के ख़त्म हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कि एंटीलोप, जैसे कि क्यूप्रेसस। नेक्स्ट है लोअर रिस्क, बस ये कैटेगरी के नाम आपको पढ़ने हैं। लोअर रिस्क थ्रेटन नहीं होते, डाटा डेफिशिएंट और नॉट इवेल्युएटेड, ठीक है जी। नेक्स्ट होती है आपकी 8 नंबर की रेयर, वो यहाँ पर नहीं आई है, तो ये ध्यान रखना। 8 कैटेगरी में बांटा गया है, आप इनके नाम ज़रूर याद रखना, आपको थोड़ा थोड़ा एग्जाम्पल एक आधा देख लेना, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है जी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो कि आपके पेपर में आने की संभावना है जिनकी बहुत ज़्यादा, जैसे कि ग्रीन डाटा बुक है ऊपर लिखा हुआ। ग्रीन डाटा बुक जो है उसमें क्या रखते हैं, ग्रीन डाटा बुक उसमें रखते हैं जो कि आपके, अ, the catalogue giving information on the plant growing on protected area. तो प्रोटेक्टेड एरियाज में जो इन्फॉर्मेशन जो आपके प्लांट मिलते हैं उनकी इन्फॉर्मेशन आपकी कहाँ होती है, ग्रीन डाटा बुक में होती है। नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है साइलेंट वैली ऑफ, यहाँ से सवाल याद करना है, silent valley of Kerala is natural tropical rain forest and with rich and unexplored biodiversity. तो ये ध्यान रखना, कई बार पूछ लेते हैं साइलेंट वैली ऑफ केरला जो है उसमें आपका, अ, वो कहाँ है, क्या रीजन आता है, तो ध्यान रखना ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का रीजन आता है और उसमें अनएक्सप्लोर्ड BIODIVERSITY है बहुत ज़्यादा, जो ढूंढी भी नहीं गई है, ठीक है ना। चलिए जी नेक्स्ट है आपका ये सवाल आ जाता है कि आपकी जो, अ, ये जो है, अ, यूनेस्को ने आपकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट इंडिया में कौन-कौन सी बना रखी है, तो ये नाम याद करने हैं आपको यहाँ से। काजीरंगा नेशनल पार्क है एक तो असम में है, ये भी याद कर लेना। केवलादेव नेशनल पार्क आपका भरतपुर में है। मनस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी असम में है। नंदा देवी नेशनल पार्क उत्तराखंड में है। सुंदरबन नेशनल पार्क वेस्ट बंगाल में है। ज़्यादा याद आपको रखना है कि आपकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन-कौन बना रखी है, तो नाम नहीं याद रखना, 5 नंबर ज़रूर याद रखना। नेक्स्ट है जी, ये तो नहीं आएगा पेपर में, ये भी नहीं आएगा, ये आप देख लेना एक बार।
ये सबको पता है कॉर्बेट नेशनल पार्क, जिसका पुराना नाम था हेली नेशनल पार्क। ये शायद पूछ सकते हैं कि हेली नेशनल पार्क आपका कौन सा पार्क था। नेक्स्ट है डोडो बर्ड, डोडो और Mauritius and dodo bird of Mauritius and pink headed duck and cheetah of India have extinct. तो ये इंडिया का सवाल है तो ये ज़रूर आएगा पेपर में, आना चाहिए भी इसको ना, तो थोड़ा मार्क कर लेना, अच्छे से पढ़ लेना इसको ना कि डोडो बर्ड मॉरिशस से and pink headed duck and cheetah of India have extinct. तो ये थोड़ा ध्यान रखना भाई, यहाँ से एक्सटिंक्ट हो गए हैं। नेक्स्ट है जी फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व जो है इंडिया का वो कौन सा था? वो नीलगिरी था। इंपॉर्टेंट सवाल है बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट सवाल है जी आपसे पूछते हैं world summit of sustainable development कहाँ हुआ था? तो 2002 में जोहान्सबर्ग में हुआ था। दूसरा सवाल आता है इसमें कितनी कंट्री ने भाग लिया था? ध्यान रखना 190 कंट्री ने इसमें भाग लिया था। And commitment to achieve by 2010 तक इनका ये था कि भाई हम जो है रिडक्शन कर देंगे रेट ऑफ BIODIVERSITY लॉस में, ठीक है ना। तो ये कई बार पूछते हैं कि वर्ल्ड समिट जो 2002 में होता है उसमें क्या फैसला लिया था, तो आपका आंसर होता है कि भाई वो 2010 तक करंट रेट जो BIODIVERSITY लॉस चल रहा है उसको कम कर देंगे, ठीक है जी। चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट ईयर ऊपर से यहाँ से कुछ नहीं आएगा आपका। नेक्स्ट एक बार ये देख लेना बस, BIODIVERSITY एक्ट आपका 2002 में आया था। यहाँ से कुछ नहीं आने वाला है आपका, यहाँ से कुछ नहीं आने वाला। यहाँ से इस, ये बाकी जो नीचे से ये जो कुछ डेज दिए गए हैं इन डेज को देख लेना, एक सवाल इनका आ ही जाता है, एक सवाल तो इसका आ ही जाता है, हमेशा ही देखा है मैंने कभी भी। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे आपका 5 जून को, ये तो आ ही गया था। वर्ल्ड फॉरेस्ट डे आपका 21 मार्च को होगा, इसको याद कर लेना। वर्ल्ड अर्थ डे 22 अप्रैल को, वर्ल्ड ओजोन डे 16 सितंबर को, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई को। तो आप पॉपुलेशन डे और ओजोन डे और फॉरेस्ट डे इनको याद करने की कोशिश करना है, दो ये और दो ये। ओजोन डे ज़्यादा करके पूछ सकते हैं क्योंकि इम्पोर्टेंट है थोड़ा सा ना। और ये पॉपुलेशन डे भी एक बार देख लेना, 11 जुलाई को है और 21 मार्च को है फॉरेस्ट डे, ठीक है। बाकी आपको कजरी की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, central arid zone research institute Jodhpur में है। यूनेप की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम ये पता होनी चाहिए। मैप की जरूर पता होनी चाहिए, मैप आपका 1971 में लागू हुआ था। जो मैप होता है इसके अंडर में ही आपके बायोस्फीयर रिजर्व बनाए गए थे, ठीक है जी। चलते जी नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है जी यहाँ पर कुछ वाइल्ड एनिमल्स और कुछ प्रोटेक्टेड प्लेस दिए गए हैं कि कौन सा एनिमल कौन किन प्लेस पर है। देखो एक सवाल इसका आना बनता ही है ज़रूर, है ना, कि कौन सा एनिमल कौन से प्लेस पर पाया जाता है। जैसे कि टाइगर है आपका, तो भाई टाइगर जो है आपका कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में, सुंदरबन टाइगर रिजर्व वेस्ट बंगाल में, रणथंभौर नेशनल पार्क सवाई माधोपुर राजस्थान में। तो एक तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि रणथंभौर नेशनल पार्क कहाँ है, ये भी सवाल आता है, राजस्थान में है। फिर ये पूछते हैं कि यहाँ पर क्या रिजर्व कर रखा है, तो टाइगर का रखा है। तो तीनों को आप एक बार पढ़ना तो आपको याद आ जाएगा। नेक्स्ट है जी रेड पांडा, देखो एक्सटिंक्ट होने वाला है तो इसको कहाँ पे रखा है, तो ये ध्यान रखना कंचनजंगा जोंगा, कंचनजंगा नेशनल पार्क सिक्किम, यहाँ पर इसको सेव किया गया है, ठीक है जी। वन हॉट राइनोसरोस, इसका इंपॉर्टेंट है, बस ये ध्यान रखना, जरूर आता है पेपर में हमेशा ही। काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम और मनस सेंचुरी आसाम में ही, देखो ये आपका एक सींग वाला राइनोसिरोस मिलता होता है और इसको वहाँ पर इन्होंने क्या कर रखा है, प्रोटेक्ट कर रखा होता है। तो ये तीन, बस पहले तीन ही आपको करने हैं, बाकी नीचे वाले नहीं करने, ना कोई पेपर में ही आने वाला है। तो पहले तीनों को बार बार दो तीन बार देख लेना ताकि आपको याद रहे। रेड पांडा कंचनजंगा में, वन हॉर्न राइनोसिरोस आपका काजीरंगा में है। काजीरंगा वाला आने की संभावना ज़्यादा है, बाकी नीचे से आपको ये सब नहीं पूछा जाएगा कुछ भी, ना ही आएगा पेपर में। एक ये देख लेना, आप पता रहेगा आपको, आसान है सवाल। एशियाटिक लायन वाला ये सबको याद कर लेना चाहिए, कम से कम ये तो याद ही कर लोगे। गिर नेशनल पार्क आपका गुजरात में होता है, ठीक है ना, एक ये सवाल आ सकता है, ठीक है जी। चलिए जी नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है जी कुछ टाइप ऑफ पॉल्यूटेंट। तो पॉल्यूटेंट का सवाल देखो दोनों पेपरों में आ रहा है, पहले पेपर में भी आया था और इसमें भी आया था, ठीक है। तो यहाँ से आपको बस ये देखना है कि कुछ प्राइमरी पॉल्यूटेंट होते हैं, कुछ सेकेंडरी पॉल्यूटेंट होते हैं। जैसे कि प्राइमरी पॉल्यूटेंट में आप देखोगे कि आपके कार्बन मोनोऑक्साइड है, ग्लासेस हैं, प्लास्टिक है, डीडीटी है। डीडीटी बच्चों का गलत हो जाता है, तो ध्यान रखना डीडीटी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये प्राइमरी पॉल्यूटेंट है, लगता नहीं बच्चों को, लगता है सेकेंडरी है। सेकेंडरी में आपका देखो जी ओजोन है, जरूर याद रखना। पैन की फुल फॉर्म भी याद रखनी है आपको, ये भी पता रखना है कि सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है, ठीक है जी। ये कि आपके रिएक्शन से बनते हैं प्राइमरी पॉल्यूटेंट के, ठीक है, तो ज़रूर ध्यान रखना। ओजोन शायद इस बार भी पूछा गया था और पैन ज़रूर आएगा, ठीक है ना। नीचे से ये सब नहीं आने वाला, ये तो <clears throat> कहीं और आते हैं किसी और एग्जाम्स में। बाकी आपको पता रहेगा कि अगर आपसे पूछा जाएगा कि डिग्रेडेबल कौन सा है, नॉन डिग्रेडेबल कौन सा है। जैसे डिग्रेडेबल का सवाल आप आ गया था पेपर में ना, ये आपका सीवेज जो है वो आपका बायोडिग्रेडेबल था, ये पूछा गया था। ये बच्चे छांट भी लेते हैं, पता कर लेते हैं। नॉन बायोडिग्रेडेबल में प्लास्टिक है, ब्रोकन ग्लास है, डीडीटी है, कैन है, फिनोलिक कंपाउंड है, ये सब डिग्रेड नहीं होते हैं, ठीक है ना। <clears throat> चलिए जी नेक्स्ट है जी, यहाँ पर एक सवाल लिखा हुआ है स्मोक क्या है। तो देखो दो टाइप की स्मोक बताई गई है, क्लासिकल स्मोक और एक फोटोकेमिकल स्मोक। तो इनसे सवाल आने की संभावना है, छोटे छोटे सवाल हैं, दो बन जाएंगे। टॉक्सिसिटी वाले में भी एक ऐड हो जाएंगी, ध्यान रखना, उसमें भी आते हैं ये। तो स्मोक पहली बात तो ध्यान रखना, स्मोक प्लस फोक को स्मोक कहते हैं, बस इतनी बात याद रखनी है आपको। दूसरा आपको क्लासिकल स्मोक, लंदन स्मोक ध्यान रखनी है। लंदन स्मोक में मेन जो पॉइंट है वो है सल्फर के ऑक्साइड, ध्यान रखना, ये लंदन स्मोक की खास बात थी सल्फर ऑक्साइड। दूसरी खास बात थी एटमॉस्फेयर रिड्यूसिंग चाहिए। तीसरी खास बात है लो टेम्परेचर चाहिए। तो तीनों बातें ध्यान रखना लंदन स्मोक में, low temperature, oxide of sulphur, reducing atmosphere, ये तीन चीज़ें चाहिए होती हैं, ठीक है जी। ध्यान रखना अगर फोटोकेमिकल स्मोक आती है उसको आप लॉस एंजलिस स्मोक कहते हो, ठीक है। लॉस एंजलिस स्मोक जो है उसमें टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए, ध्यान रखना, बस ये उल्टा है, ऑक्सीडाइजिंग टेम्परेचर चाहिए, ज़्यादा हाई टेम्परेचर चाहिए होता होता है। और ये आपकी ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन और हाइड्रोकार्बन यहाँ पर होते हैं, जो कि आपके ओ थ्री बना लेते हैं, पैन बना लेते हैं, ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन बना लेते हैं। तो देखो थोड़ा सा फ़र्क है दोनों में ही, तो आपको उलझा सकते हैं पेपर में कि क्लासिकल स्मोक में क्या था और लंदन स्मोक में क्या था, ठीक है ना जी। चलिए जी, पैन करता क्या है, ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है कि पैन जो है आपका फोटो सिस्टम टू जो आपका होता है उसको इनिबिट करता होता है, ठीक है ना, बस इतना ध्यान रखना। और क्लोरोफिल फॉर्मेशन को बंद कर देता है, जिससे कि प्लांट भी आपके येलोइश हो जाते हैं, ठीक है, और आई में इरिटेशन करता है।
नेक्स्ट है जी ओजोन क्या करती है, ओजोन आपकी क्या करती है, ओजोन जो आपका हम्म, वो क्या बोलते हैं मार्बल होता है, पत्थर होते हैं, उसको ख़त्म कर दे, मतलब उसको कोरोड कर देती है, उसको ख़राब कर देती है, ये ध्यान रखना। अगर ओजोन आपके नीचे ट्रोपोस्फेयर में होगी तो ऐसा करती है, एटमॉस्फेयर में नीचे होगी तो, ऊपर होती है तो प्रोटेक्टिव लेयर की तरह काम ही करती है, वो तो आपको पता ही है। नेक्स्ट है जी ये दो सवाल, ये इन दो सवालों के बिना पेपर छपते नहीं है, हमेशा ध्यान रखना, कभी भी नहीं छपते हैं। एक तो ध्यान रखना है मिनीमाटा डिजीज़ जो है वो आपकी मरकरी की होती है। जापान में एक जगह है मिनीमाटा, वहाँ पर ये हुआ था मरकरी की वजह से। मरकरी आपकी जो है वो पानी में आ गई थी और फिश ने खाया था और फिश से फिर मरकरी आदमी में आ जाती है। ये ज़रूर ध्यान रखना, मिनीमाटा डिजीज़ मरकरी की वजह से, एम से एम आप याद रखोगे। ब्लैक फुट डिजीज़ आर्सेनिक की, इसका मेरा मन है पूरा कि कल के पेपर में आपको ये ज़रूर देखने को मिलेगा, ब्लैक फुट डिजीज़ आर्सेनिक से होती है। नेक्स्ट ये टाई टाई आपकी कैडमियम से होती है, आउच आउच इसको कहते होते हैं, ठीक है। तीन सवाल ये हैं। चौथा सवाल है जी मेथेनोग्लोबोमीनिया, जब भी कभी ये सवाल दिखेगा आपको तो आपको नाइट्रेट अपने दिमाग में बैठाना है। ब्लू बेबी सिंड्रोम साइनोसिस इसी को ही कहते होते हैं, और नाइट्रेट की वजह से होता है कि ड्रिंकिंग वाटर में अगर नाइट्रेट आ जाए तो क्या हो जाता है, ये बन जाता है non functional methemoglobin and that prevent O two transport in infant, it is called the methemoglo-, methemoglobinemia. देखो यार चार सवाल आने की संभावना बहुत बहुत ज़्यादा है इनकी। नेक्स्ट है जी फ्लोरोसिस। फ्लोरोसिस को नोकनी डिजीज़ कहते हैं। बस इसका मैंने जब भी देखा यही सवाल देखा कि नोकनी किसको कहते हैं, फ्लोरोसिस कहते हैं। It concentration of fluoride in drinking water ten से अगर अबव हो जाती है तो ये क्या कोज करता है, फ्लोरोसिस और नोकनी डिजीज़ कोज करता होता है। बाकी आपको नहीं याद करना। एक सवाल इनमें से कल आएगा, आप कमेंट में आकर के कल जरूर बताना पेपर में से जब आओगे कि भाई आया था, ठीक है। नेक्स्ट है जी कुछ थोड़े से प्रोटोकॉल जो कि आपके पेपर में आते होते हैं, बहुत बार आए हुए हो तो आपको इसकी ज़रूर याद करना होता है। दो सवाल इसमें से ज़रूर आएंगे पेपर में, गारंटी ले लो। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बिना पेपर नहीं छपते और क्योटो प्रोटोकॉल के बिना नहीं छपते पेपर, गारंटी है इस बात की ना, ध्यान रखना। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो आपका, एक तो सबसे पहले वो पढ़ लो, वियना कन्वेंशन जो है वो आपका ओजोन लेयर के प्रोटेक्शन के लिए हुआ था। ये सवाल आता है वियना कन्वेंशन कब हुआ था, तो अब नहीं आता है, पहले आता था। और किसके प्रोटेक्शन के लिए होता है, ओजोन के लिए हुआ था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपका मॉन्ट्रियल में होता है, कनाडा में। ये तारीख भी याद रखनी है, सोलह सितंबर उन्नीस सौ सतासी। एंड ट्वेंटी सेवन इंडस्ट्री कंट्री ने इसमें भाग लिया था, ये सवाल आता है। और इन्होंने क्या था कि भाई हम ओजोन डिप्लीट करने वाले जो सब्सटेंस होते हैं ओ डी एस, जैसे कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन को, उसको कम यूज करना शुरू कर देंगे और ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करेंगे। नेक्स्ट है जी, ये बीच वाले दोनों नहीं पढ़ने हैं आपको, इसमें से ये पढ़ना है आपको, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट ये वाला। इसमें लिखा है United Nation Conference on Environment and Development UNCED, it is called Earth Summit. तो ध्यान रखना अर्थ समिट है ये, नाइनटीन नाइन्टी टू में हुआ था। इसके बाद जोहान्सबर्ग में हुआ था और ये आपका ब्राज़ील में रियो डी जेनेरियो में हुआ था। तो यहाँ पे क्या हुआ था कि एक बात और ध्यान रखना कि and adapted the recommendation of C C C for the reducing green house gases को कम करने के लिए हुआ था। And the recommendation were signed by one fifty four nation. देखो वहाँ पीछे आपकी एक सौ नब्बे कंट्री थी, और यहाँ पे आपकी एक सौ चौवन कंट्री हैं। And they pledge to maintain the emission of green house gases के 1990 लेवल। ये क्या करना चाहते थे कि 1990 के लेवल पर ग्रीन हाउस गैसेस को ले जाना चाहते थे, ठीक है। तो जरूर ध्यान रखना, सवाल आता है अर्थ समिट 1992 वाला कहाँ पे हुआ था? ब्राज़ील में हुआ था, रियो डी जेनेरो में हुआ था, जरूर याद रखना। और ग्रीन हाउस गैस को कम करने के लिए हुआ था, उसको इसमें मिला मत देना दोनों को, पीछे वाले को। नेक्स्ट है जी क्योटो प्रोटोकॉल, जरूर जरूर याद रखना, क्योटो प्रोटोकॉल बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लिखा है कि international conference held in Kyoto में हुई थी कॉन्फ्रेंस ये जापान में, concerning with the migration of climate mitigation of climate change cause by green house gases, obtain commitment from different country for reducing overall greenhouse gases emission at the level of 5% below 1990 level. देखो ऊपर आपका 10%, ऊपर आपका क्या कहा था इन्होंने, 1990 के लेवल पर ले जाएंगे, इन्होंने कहा कि हम 5% बिलो कर देंगे उससे, ठीक है, 1990 के लेवल पे। कब तक? 2008 से 2012 तक। क्योटो प्रोटोकॉल वाला एंडोर्स इन सी ओ पी थ्री, ये सवाल नीट में आया था और ये आने की संभावना आपके पेपर में भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये लाइन पूरी रट लेना बार बार, क्योटो प्रोटोकॉल वाज एंडोर्स है सी ओ पी थ्री, इसको याद कर लेना। नेक्स्ट है जी बीजिंग प्रोटोकॉल, ये नहीं आता। वर्ल्ड हेल्थ समिट जॉन्सबर्ग में होता है, पीछे हमने बता दिया। साउथबर्ग में इसका काम था कि BIODIVERSITY को खत्म होने से रोकते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये वर्ड देखते ही आपको क्या लगाना है, ये लगाना है बस, वर्ल्ड हेल्थ समिट, ठीक है ना, ये लगाना है, बाकी आपका नीचे से कुछ नहीं आने वाला है। नेक्स्ट चलते हैं, कुछ थोड़े से ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो कि आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्लांट से वाले से मैंने लिए हैं। इसमें से एक सवाल आपका इसके आने की थोड़ी संभावना है पहले वाले सवाल की कि भाई कॉमन पोलन एलर्जी कौन करते हैं, हे फीवर किससे होता है, तो आप ध्यान रखना हे फीवर जब भी सवाल आए आपका ऑप्शन होता है पोलन ग्रेन, ठीक है जी, ये ध्यान रखना है। एक ध्यान रखना है नीमेक फिनोमिनन जो होता है उसमें पोलन ग्रेन एम्ब्रियो सैक, ऐसा सवाल दिखेगा आपको, जिसमें लिखा है कि eight nucleated embryo sac type in pollen grain. तो embryo sac type in pollen grain अगर आप देखते हो तो उसको नीमेक फिना-, फिनोमिनन कहते हैं। और सवाल ये पूछा जाता है कि नीमेक फिनोमिनन कहाँ देखने को मिलता है, हाइसिंथस ओरिएंटलिस में देखने को मिलेगा। The function of pollen tube is to carry sperm, सबको पता है, इसको साइफोनोगैमी कहते होते हैं। जे बी एमिकी ने पहली बार पोलन ट्यूब को पोर्टुलाका में देखा था, ये याद करना है, बाकी नहीं करना है। ये मार्क कर लेना आप। कैरंकल जो है वो कैस्टर में देखने को मिलती है, एग्जाम्पल यहाँ लिखा है कैस्टर, जो कि आपकी an outgrowth of integument near micropyle और हाइलम, उसके पास में एक आउटग्रोथ होती है हाइलम और माइक्रोपाइल के पास में, जो कि आपकी इंटेगुमेंट की होती है। ये आपको कैस्टर में देखने को मिलती है, कई बार ये सवाल पेपर में आता है। नेक्स्ट है जी हाइपोस्टेस। हाइपोस्टेस जो होता है group of lignified cells below embryo sac in nucellus is called hypostasis. बस इतनी लाइन आप पढ़ोगे। ग्रुप ऑफ लिग्निफाइड सेल्स होता है जो कि आपकी एम्ब्रियो सैक के नीचे मिलता है न्यूसेलस के अंदर, इसको क्या कहते हैं, हाइपोस्टेस कहते होते हैं। बस इतना ही याद करना है, बाकी नहीं करना है, नीचे से कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट है जी ये आपका कुछ टाइप के ओव्यूल हैं। इन टाइप के ओव्यूल में से मैं आपको सीधा सीधा बताता हूँ पेपर में क्या आएगा। पेपर में आपका एम्फीट्रोपस आएगा, बस अगर आया तो पेपर एम्फीट्रोपस आएगा, एम्फीट्रोपस के एग्जाम्पल आएंगे और एम्फीट्रोपस ही पूछा जाएगा। आपको सीधा पूछेंगे कि भाई आपकी ओव्यूल और एम्ब्रियो सैक जो हैं जिसमें दोनों कर्व्ड होती हैं, ऐसे ओव्यूल कौन से होते हैं? ध्यान रखना एम्फीट्रोपस होते हैं। लेमना पोपी पेपावरेसी फैमिली और ब्यूटामोसी फैमिली में मिलता होता है। एलिज्मा लेमना पोपी इसके एग्जाम्पल है। फैमिली पूछेंगे तो ब्यूटामोसी और पेपावरेसी पूछी जाएगी, जरूर ध्यान रखना, गारंटी है इस बात की। एक ये भी याद कर लेना, हेमीएनाट्रोपस आपका जब 90 डिग्री के घूमता है तो रेननकुलस में मिलता होता है। बाकी मत करना याद, ये पूछा नहीं जाता। ऑर्थोट्रोपस का जब भी सवाल आएगा तो यही पूछते हैं कि ऑर्थोट्रोपस टाइप का ओव्यूल कहाँ मिलता है, तो ध्यान रखना जिम्नोस्पर्म में मिलेगा, बाकी नहीं पूछा था। देखो यहाँ साइकस दिया गया है तो बस यही सवाल है, बाकी नहीं आएगा कभी भी इसका कोई सवाल, ठीक है। चलते हैं जी नेक्स्ट है सिर्सिनोट्रोपस, लास्ट वाला है। इसमें फ्यूनिकल क्या करती है, पूरा टर्न ले लेती है 360 डिग्री का, या फिर ओव्यूल टर्न ले लेता है, एक ही बात है। तो आपको ध्यान रखना है कैक्टेसी में ऐसा होता है। नेक्स्ट है जी एंडोथीलियम, ये सवाल आपका आया था पेपर में, ये तो बच्चों को नहीं आता था बिल्कुल भी, टफ सवाल हो गया था उनके लिए। तो ध्यान रखना एंडोथीलियम जो होता है वो आपकी nucellus become degenerated now, inner layer of integument become radially elongated. देखो ध्यान से देखो क्या लिखा है, nucellus become degenerated now inner layer of integument become radially elongated. तो ये कह रहे हैं कि भाई आपकी न्यूसेलस जो है वो खत्म हो जाती है और इनर लेयर ऑफ इंटेगुमेंट जो है वो ग्रोथ कर लेती है, 8 7 10 12 लेयर बना लेती है, उसी को आप क्या कहते हो, एंडोथीलियम कहते हो। वो आपकी एम्ब्रियो सैक को प्रोटेक्ट करने के लिए होती है। तो ये सवाल आया था, अब की बार ये पूछ सकते हैं कि एंडोथीलियम किस फैमिली में मिलता है, तो ध्यान रखना एस्ट्रेसी फैमिली में मिलता होता है, जरूर ध्यान रखना, पूछा जाएगा ऐसा सवाल, वापस पलट के पूछते हैं, ये इनकी आदत है ये, ठीक है। नेक्स्ट है जी कैरंकल। कैरंकल आपको पता ही दिया है कि कैस्टर में मिलता होता है, जो कि आपका गाउट ग्रोथ होती है और सीड जर्मिनेशन के में हेल्प करती होती है कैरंकल, ठीक है। तो ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जो कि मैंने बताए हैं, जो कि पेपर में आने की संभावना है। देखो यार इस वीडियो को आपने पूरी देखी होगी तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर के इतना काम तो कर ही लेना कि Telegram पर जो चैनल है उसको ज्वाइन कर लेना। मैंने नया एक चैनल बनाया आप लोगों के लिए, और भाई वहाँ पर जितने लोग बताएंगे कि हम जो है GIC का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसी हिसाब से फिर बैच चलाया जाएगा, ठीक है ना। और फीस वगैरह जो होगी वो बहुत ज़्यादा सस्ती रखी जाएगी, इतनी सस्ती कि आपने कल्पना नहीं करी होगी, ठीक है, बहुत सस्ती रखी जाएगी, जिसमें कि आपको पूरा दो दो वीडियो, पूरा लेक्चर, पूरी पूरा मतलब पूरा कोर्स आपको पढ़ाने की कोशिश की जाएगी पूरे एक महीने के अंदर, ठीक है। 50-60 वीडियो बना करके दी जाएंगी आपको, लाइव क्लासेस में कॉन्सेप्चुअल चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। तो कोशिश करते हैं, अगर मान लो अगर बैच चलता है, अगर बच्चे हो जाते हैं अच्छे से तो फिर बैच पढ़ाया जाएगा। बाकी आपको यूट्यूब चैनल पर ज़रूर मिलता रहेगा, आप ये मत सोचना कि चैनल पर कुछ नहीं मिलेगा। देखो यार पूरी चीज़ें नहीं पढ़ाई जा सकती हैं, ये आप भी समझ सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। भाई आप ध्यान रखना, आपकी बहुत बहुत पेपर अच्छा होने वाला है। इस वीडियो से आपको 2-3 सवाल मिल ही जाएंगे, आप कल आके ज़रूर बताना, एक सवाल तो आएगा ही, ठीक है ना। Thank you so much, take care.